जय हिंद दोस्तों, आप लोग का स्वागतम है हमारे नई channel C N Y tuition art पे। आ, दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आप आ, फर्स्ट पार्ट आ, जो है हड़प्पा सभ्यता का जो बन चुका था फर्स्ट पार्ट, उसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। सेकंड पार्ट है हड़प्पा सभ्यता ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो class 12 का है, उसका जो है सेकंड पार्ट आज बन रहा है। तो देख आ, चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पे और देखते हैं आज का जो कौन कौन सा क्वेश्चन बना है हमारा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितना भी था ना उसको पूरा इंक्लूड किया मैंने। जितना भी मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2009 से लेके 2023 तक जितना पूछा गया है बिहार बोर्ड में, पूरा मैंने क्या कहते हैं इसमें से ढूंढ ढूंढ के एक एक क्वेश्चन बैग में से तैयार किया है। तो चलते हैं आज का जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इसके बारे में देखते हैं। तो आज जो पहला जो हम लोग का जो हड़प्पा सभ्यता की मोहरें किस चीज़ से बनी थी, इसके बारे में आ, जो क्वेश्चन जो पहला हमारा हड़प्पा सभ्यता की जो मोहर थी दोस्तों वो किस चीज़ से बनी थी। तो हम कलर को ले लेते हैं, हाँ चलिए इतना कलर ठीक है। तो क्वेश्चन जो पहला दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता की मोहरी जो है किस चीज़ से बनी थी। पहला ऑप्शन आपका दिया है लोहा, तांबा, कांसा और सेलखड़ी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों सेलखड़ी से जो है हड़प्पा सभ्यता की जो मोहरें जो बनी थी। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि हड़प्पा सभ्यता की मोहरें किस चीज़ से बनी थी, तो सेलखड़ी से हड़प्पा सभ्यता की जो है मोहरें बनी थी दोस्तों। चलिए अगला दूसरा नंबर क्वेश्चन है, बनमाली किस राज्य में स्थित है दोस्तों। बनमाली जो है ये कि कौन से राज्य में स्थित है। बनमाली जो है ये कौन से राज्य में स्थित है। ऑप्शन है हरियाणा, पंजाब, गुजरात और महाराष्ट्र। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों हरियाणा में जो है ना बनमाली स्थित है। कहाँ पे स्थित है? तो हरियाणा में जो है बनमाली स्थित है। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि लोथल किस नदी के किनारे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट। इसमें दिया लोथल किस नदी के किनारे स्थित है। आपको जो ऑप्शन है सिंधु नदी के किनारे, व्यास नदी के किनारे, भोगवा नदी के किनारे और रावी नदी के किनारे। यह जो ऑप्शन है इसमें होगा भोगवा नदी के किनारे जो है सिंधु घाटी जो थी वो भोगवा नदी के किनारे स्थित थी। कहाँ पे स्थित थी दोस्तों? भोगवा नदी के किनारे सिंधु घाटी जो सभ्यता थी, मतलब एक नगर था हड़प्पा सभ्यता का, वो भोगवा नदी के किनारे स्थित था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है सिंधु घाटी के जो निवासी थे उनको किस वस्तु का जो है ज्ञान नहीं था, मतलब कौन सा धातु जो था उनको ज्ञान नहीं था। देखिए ऑप्शन दिया है सोना, सोना, चांदी, लोहा और तांबा। तो इसमें हो जाएगा दोस्तों लोहा का जो था सही आंसर हो जाएगा लोहा। हड़प्पा सभ्यता में जो लोग थे, हड़प्पा सभ्यता में लोग या सिंधु घाटी सभ्यता आप लोग कहिएगा सिंधु घाटी सभ्यता, उसमें जो लोग थे वो मतलब लोहा से परिचित नहीं थे, उनके पास लोहा का बनाने या खोजने का कोई साधन नहीं था।
तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों है, ये 2023 में भी पूछा गया है। 2023 में जो मतलब क्या कहता है मोस्ट 2023 के लिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, साथ ही 2023 में ये पूछा भी गया है दोस्तों। कितना में? 2023 में ये पूछा गया है। देखिए हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, इसमें दिया गया है आपका पूरा पाषाण युग, नव पाषाण युग, कांस्य युग, लौह युग। तो सही बिल्कुल सटीक आंसर हमारी का कांस्य युगीन सभ्यता, जो हड़प्पा सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी, एक कांस्य युगीन सभ्यता थी दोस्तों। कौन सी? कांस्य युग सभ्यता थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हड़प्पा संस्कृति आधारित थी। हड़प्पा के जो लोग थे वो किस तरह का क्या चीज़ करते थे? तो वो व्यापार करते थे, कृषि करते थे, पशुपालन करते थे या शिकार करते थे। इसमें तो दोस्तों आंसर हो जाएगा वो उनकी संस्कृति के बारे में अगर देखा जाए एक सही मायने में तो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे, जो लोग हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो पूरा सभी तरह व्यापार भी, कृषि व पशुपालन, शिकार सभी तरह के चीज़ करते थे। लेकिन इसमें सांस्कृतिक के बारे में पूछा गया है कि हड़प्पा संस्कृति किस चीज़ पर आधारित थी, तो व्यापार पर दोस्तों सबसे ज़्यादा व्यापार पर हड़प्पा के लोग जो थे व्यापार पर आधारित थे, व्यापार से ही अपने जीवन यापन वे लोग करते थे। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा है, हड़प्पा सभ्यता के लोग की उपासना करते थे। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे तो आ, लोग थे वो किस आ, भगवान के जो उपासना करते थे? तो ऑप्शन दिया है आपका विष्णु, विष्णु, वरुण की, मातृदेवी का और इंद्र की। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर सी जो है आपका सही आंसर हो जाएगा, मातृ देवी की जो है हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे उपासना करते थे। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप किस प्रकार का था दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता के जो स्वरूप स्वरूप जो था वो किस प्रकार का, हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप ग्रामीण था, शहरी था, भोजन ग्राहक सभ्यता था या कबा कबालाई सभ्यता था? ये दोनों तो नहीं होगा दोस्तों, और ये ग्रामीण भी नहीं होगा, लेकिन शहरी जो है सबसे अच्छा आंसर हो गया, बिल्कुल भी आंसर सही हो गया, शहरी सभ्यता थी। कौन सी सभ्यता थी दोस्तों? शहरी सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता की सभ्यता कैसी थी? एक शहरी सभ्यता थी। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसको भी भी आई कर लीजिए, भी भी आई कर लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगन, लोथल। हड़प्पा तो सभ्यता था, इसका जो एक नगर, कौन सा ऐसा नगर जो सबसे ज़्यादा बड़ा था दोस्तों, सबसे ज़्यादा बड़ा, तो सही आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो। कौन सा? मोहनजोदड़ो है सबसे ज़्यादा आंसर हो जाएगा। इसका सबसे बड़ा नगर हड़प्पा सभ्यता का कौन सा होता है? मोहनजोदड़ो जो है हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था दोस्तों।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की थी? ये जो हड़प्पा सभ्यता जो थी या सिंधु घाटी सभ्यता आप लोग कह सकते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता भी इसे हम लोग कह सकते हैं। ये जो हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की थी? तो ऑप्शन है आपके सामने दोस्तों, अलेक्जेंडर, दयाराम साहनी, कर्नल बक्स और मैक्सुलर। तो सही जवाब हो जाएगा दयाराम साहनी ने मतलब क्या कहता है इस हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी दोस्तों। किसने की थी? दयाराम साहनी ने इस सभ्यता की खोज की थी। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है या सिंधु नदी किस नदी के किनारे स्थित है, या आपको क्वेश्चन में आ जाए हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, ये जो हड़प्पा थी दोस्तों ये किस नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन आपको दिया है सिंधु, ब्यास, सतलज या रावी। तो सही आंसर हो जाएगा आंसर डी दोस्तों, आपको आंसर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? मोस्ट इसको भी वी वी आई कर लीजिए दोस्तों, वी वी आई दोस्तों, इसको बहुत ही वी वी आई कर। नगर नियोजन व वस्तु कला थी, व्यापार थी, कला थी, पशुपालन थी। तो इसमें देखो दिया गया है कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी, उसका नगर नियोजन व वस्तु कला जो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। कौन सी? नगर नियोजन और वस्तु कला जो है हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? आ, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तो ये ऊपर हो गया, इसके बारे में देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता किस प्रकार की इसके बारे में देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता का, हड़प्पा सभ्यता जो था दोस्तों, अगला क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था राजतांत्रिक, लोकतांत्रिक, नगर पालिका, गणतांत्रिक। जैसे अभी जो है को हमारे देश में कौन सी प्रशासन है तो लोकतांत्रिक प्रशासन है, लेकिन हड़प्पा सभ्यता में जो कौन सा प्रशासन था इसमें नगर पालिका सही आंसर सी जो है आपका सही हो जाएगा, नगर पालिका प्रशासन था। अगला क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे दोस्तों? ये जो हड़प्पा सभ्यता जो थे इसके पतन के क्या कारण थे? ऑप्शन दिया गया है विदेशी आक्रमण, प्राकृतिक आक्रमण या मानवीय आक्रमण। तो उपयुक्त सभी जो हो जाएगा दोस्तों, ये इसमें हड़प्पा सभ्यता के पतन का मतलब हड़प्पा सभ्यता सभ्यता का विनाश किस प्रकार हुआ है उसके बारे में इसमें दिया गया है कि विदेशी आक्रमण के मतलब दूसरे देश ने उन पर आक्रमण कर दिया, प्राकृतिक के कारण बाढ़ या भूकंप या अन्य प्राकृतिक आपदा आए होंगे, और हमारा मानवीय कारण मतलब क्या कहते हैं आर्टिफिशियल जो हम लोगों ने प्रदूषण फैलाया होगा या कि अन्य प्रकार के जो कोई मतलब आग लगा दिए होंगे या अन्य प्रकार के कोई कारण हो सकते हैं, इसलिए इसमें उपयुक्त सभी आंसर डी हो जाएगा हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हड़प्पा सभ्यता के स्थल से स्त्री, इसमें दिया गया हड़प्पा सभ्यता के स्थल से स्त्री के गर्भ से पौधा निकलता हुआ दिखाई देता है। कहाँ से? तो बलूचिस्तान से। उसके बाद दिया है दोस्तों मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, आलमगीरपुर से। इसमें दिया गया हड़प्पा सभ्यता के स्थल से स्त्री के गर्भ से पौधा निकलता हुआ कहाँ दिखाई देता है दोस्तों? तो यह हड़प्पा में दिखाई देता है। कहाँ पे? हड़प्पा में इसका मतलब उत्खनन किया गया, मतलब इस पुरातत्व का खोज किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा है दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता में के स्थल में सबसे सर्वप्रथम किस स्थल का उत्खनन किया गया था? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, धौलावीरा, लोथल। तो इसमें सबसे ज़्यादा आंसर हो जाएगा, इसका आंसर होगा हड़प्पा का सबसे पहले उत्खनन किया गया था सिंधु सभ्यता में दोस्तों। अगला क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता जो थी दोस्तों इसमें गोदी पीरा कहाँ से प्राप्त की गई थी? सिंधु सभ्यता में दोस्तों गोदी पीरा कहाँ से प्राप्त की गई थी? तो लोथल, कालीबंगा, राखी गढ़ी और बनवाली। तो लोथल से जो है दोस्तों गोदी पीरा जो है प्राप्त की गई थी। इसका सही आंसर होगा लोथल से जो दोस्तों गोदी पीरा प्राप्त की गई थी। चलिए अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर क्वेश्चन है हमारा, किस किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं? कालीबंगन से, रंगपुर से, सुतकांडोर से या मोहनजोदड़ो से? इसमें आंसर हो जाएगा दोस्तों मोहनजोदड़ो से जो सूती कपड़े के जो हड़प्पा सभ्यता में मोहनजोदड़ो एक सबसे बड़ा नगर था दोस्तों, उसमें हड़प्पा मोहनजोदड़ो से जो है सूती कपड़े के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा जो है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमने यहाँ पे देखिए देख लिया अठारह नंबर तक हम लोग देख लिया था। अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया गया था। मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो का उत्खनन किसने किया था? मोहनजोदड़ो का जो उत्खनन किसने किया था, किस विद्वान ने किया था दोस्तों? तो Dayaram Sahni, John Marshall, R D Banerjee और आर आर एस बिष्ट। इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों आर डी बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है हमारा दोस्तों, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये जो मोहनजोदड़ो था दोस्तों किस नदी के किनारे बसा था? सिंधु नदी, रावी नदी, झेलम नदी और चिनाब नदी। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सिंधु नदी के किनारे जो है मोहनजोदड़ो बसा हुआ था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है दोस्तों? ये जो मोहनजोदड़ो था दोस्तों वो किस भाषा का शब्द है? हिंदी, सिंधी, उर्दू, फारसी। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों सिंधु सिंधी भाषा का शब्द है। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है दोस्तों? सिंधी भाषा का शब्द है मोहनजोदड़ो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, लोथल कहाँ स्थित है? लोथल जो दोस्तों वो कहाँ पर स्थित है? गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, राजस्थान में या पंजाब में? तो लोथल जो स्थित है दोस्तों ये गुजरात में स्थित है। कहाँ पे? गुजरात में स्थित है।
जो कि हड़प्पा सभ्यता का जो है सबसे आ, मतलब माना जाए तो गोदी बीरा जो यहाँ यहीं से लोथल से ही प्राप्त की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन देख ले हैं। प्राचीन इतिहास का निर्माण किया गया था साहित्यिक स्रोत के आधार पर, विदेशी यात्रियों के विवरण के आधार पर और पुरातात्विक अवशेष के आधार पर उपयुक्त सभी। इसका इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों उपयुक्त सभी, ये सभी आंसर इसका सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कालीबंगन भारत के किस राज्य में अवस्थित है? ये जो कालीबंगन थी दोस्तों ये ये भारत के किस राज्य में मतलब स्थित है? हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात। तो आपको सही आंसर हो जाएगा आंसर सी दोस्तों, राजस्थान में जो है कालीबंगन स्थित है। आंसर सी इसका आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे देखते हैं। गंदे पानी की निकासी समुचित व्यवस्था सर्वप्रथम किस सभ्यता में हमें देखने को मिलती है? सिंधु घाटी सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, रोम की सभ्यता और चीन की सभ्यता। इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये सिंधु घाटी सभ्यता में हमें गंदे पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था प्राप्त देखने को मिले हैं, जो कि मतलब क्या कहता है एक मुख्य नगर मुख्य सड़क जो थी जिसकी लंबाई 9.15 मीटर थी, दोनों किनारे नाली बनी थी गंदे पानी को निकालने के लिए, शहर से बाहर गंदे पानी निकल जाते थे, ये जो कि इस सिंधु घाटी सभ्यता में हमें मिले थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और चलिए हमारा क्वेश्चन तो आप समाप्त हो गया दोस्तों, अब अगले पार्ट का आप इंतजार कीजिए। थैंक्स फॉर दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ लेना है, इसका पीडीएफ लेना है दोस्तों, इसका पीडीएफ, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो कर लीजिए, साथ ही आपको मैं इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और साथ ही मैं आपको दोस्तों बता दूं कि आपको यहाँ पे पॉलिटिकल, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स, इस तीनों चारों जो सब्जेक्ट है इसका full objective question and previous year question paper और सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे करवाया जाएगा। इसलिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको किसी भी तरह का कोई समस्या ना हो। चलिए आज का हमारा लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है और हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।